नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपको अपना चैनल raj teach में। दोस्तों आज बात करने वाले हैं बिहार में विद्यालय सहायक के भर्ती के बारे में। तो बहुत सारे बच्चों का जो है कमेंट्स आ रहे थे कि इसका जो है बहाली है कब से होने वाली है, तो इसके बहाली के बारे में जो है सारी जानकारी देने वाले हैं। तो आप लोग वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि बिहार में किसी प्रकार का भी बहाली आता है, ऑफलाइन हो या ऑनलाइन, सबकी जानकारी जो है इस चैनल के माध्यम से आपको सबसे देखने को पहले मिल जाएगा। अगर आप INSTAGRAM पर फॉलो नहीं किए हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक होगा, INSTAGRAM पर जाकर फॉलो कर लीजिएगा, वहां पर हर नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाएगा, कोई भी बहाली आता है तो। तो बात करते हैं, यहाँ पर देखेंगे हिंदुस्तान न्यूज़ में निकला हुआ है कि बिहार में विद्यालय सहायक के चौंसठ सौ इक्कीस पदों की सृजन किए जाएंगे। इसमें सारे जो है ब्यौरा दिया गया है, क्या-क्या दिक्कतें हो रही हैं, तो इसमें क्या कहा गया है कि तो यहाँ पर हम लोग देखेंगे कि शिक्षा मंत्री विजय कुमार चौधरी जो बिहार के शिक्षा मंत्री हैं, उन्होंने कहा है कि स्कूलों में स्कूलों में चौंसठ सौ इक्कीस विद्यालय सहायक के पद के सृजन किए जा रहे हैं। तो उनकी बहाली के लिए तय योग्यता के रूप में जो है ट्वेल्थ और कंप्यूटर की जानकारी रखी गई है। बहाली होने के बाद स्कूलों में साइबर कैफे एवं वसुधा केंद्रों पर निर्भरता कम होगी। तो जो है कंप्यूटर ऑपरेटर का जो है इसमें बहाली हो जाता है विद्यालय में, तो जो है कंप्यूटर के जन यहाँ पर जो है वसुधा केंद्रों पर कम निर्भर होनी होगी। मंत्री शुक्रवार को डॉक्टर संजीव कुमार सिंह ने अल्पसूचक प्रश्नों का जवाब दे रहे थे। कहा कि अब भी हर पंचायत में वसुधा केंद्रों पर ऑनलाइन फॉर्म भरने, प्रखंड स्तर पर साइबर कैंप में जाने की ज़रूरत नहीं है। इससे जो है पढ़ाई भी बाधित नहीं होगी। तो जो है स्कूल में व्यवस्था हो जाएगी तो इससे जो है साइबर कैफ़े पर नहीं जाना पड़ेगा, जिससे जो है पढ़ाई जो है ज़्यादा बाधित नहीं होगी। जबकि आप लोग को पता होना चाहिए कि अभी भी सरकारी स्कूलों में जो है कंप्यूटर ऑपरेटर का जो है कोई भी सुविधा नहीं है। सारा चीज़ जो है, सारा वर्क जो है टीचर ही करते हैं, तो इससे जो है पढ़ाई में भी परेशानी होती है। नई व्यवस्था को लेकर शुरू में थोड़ी परेशानी होती है, जो ये नई व्यवस्था लाए जा रहे हैं तो थोड़ी सी परेशानी होगी, लेकिन जो धीरे धीरे है सारी जो है परेशानियां ख़त्म हो जाएगी। ऑनलाइन व्यवस्था से भूल कम होती है, इसके लिए पहले प्रश्नकर्ता ने कहा कि परीक्षा समिति रोज़ नया काम दे रही है, इससे छुट्टी के दिनों में भी शिक्षकों को काम करना पड़ रहा है। तो जो हमने पहले बात आप लोग को बताई कि क्या है कि इसमें जो है स्कूल में न होने के कारण जो है शिक्षकों का ज़्यादा इस पर वर्क करना पड़ रहा है तो उसमें जो है ज़्यादा समय लगता है और जो है पढ़ाई भी इससे बाधित हो रही है। तो सरकार से जो है सहायक की मांग किया गया है और इसमें जो है क्वालिफिकेशन के तौर पर जो है आप लोग को ट्वेल्थ एवं डी सी ए कोर्स यानी कि कंप्यूटर डिप्लोमा का कोर्स मांगा गया है। तो ये जो है आप लोग का बहाली जल्द ही आने वाली है। जो इसके बारे में जो है आप लोग को नोटिस भी निकला हुआ था तो नोटिस भी हमने एक वीडियो में आप लोग को दिखा दिए थे। और जो है कि राज्य में जितने भी डिस्ट्रिक्ट हैं, जिला वाइज जो है सीट किस ज़िले में कितना है, सारा ब्यौरा दिया हुआ था। लेकिन जो अब इसके बारे में जो है, जो भी जानकारी आता है हम तुरंत आपको वीडियो।